नमस्कार, pmc hindi के स्वाध्याय सीरीज़ में आप सभी का स्वागत करते हुए मैं चारू थपलियाल आज आपके सामने एक नई किताब लेकर आई हूँ। इस किताब का नाम है तुलसीवनम, जो ब्रह्मर्षि पितामह पत्री जी की किताब है। दोस्तों, हमने पत्री जी की तुलसी दल नामक किताब के बारे में तो सुना है। तुलसी दल, तुलसी दल का मतलब है तुलसी का पत्ता, और तुलसीवनम, तुलसीवनम मतलब तुलसी का वन। ऐसे ही तुलसी दलों से बना वन, ऐसे ही तुलसी के पत्तों से बना हुआ वन, तुलसीवनम। तो दोस्तों, एक तरह से देखा जाए और एक तरह से समझा जाए तो तुलसीवनम जो किताब है वह तुलसी दल से भी एक उच्चतर श्रेणी की आध्यात्मिक ज्ञान का एक इसमें ऐसा सारांश है जो हमें पत्री जी ने दिया है, जो हम सभी पिरामिड मास्टर्स को और सभी ध्यानियों को ज़रूर पढ़ना चाहिए। आज हम इस किताब में से चंद कॉन्सेप्ट्स उठाएंगे, चंद अध्याय उठाएंगे और उनके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। पहला अध्याय जिसके बारे में मैं आपसे कुछ बात करना चाहूँगी वह है अरिहंत शुभाशुभ परित्यागी। दोस्तों, हमने जीवन में ये तो बचपन से ही सुनते बड़े हुए हैं हम कि हमें अशुभ चीज़ों को त्यागना चाहिए, हमें जो चीज़ें अच्छी नहीं हैं उनको त्यागना चाहिए, हमें अच्छाई की तरफ बढ़ना चाहिए, हमें शुभ चीज़ों को अपनाना चाहिए। लेकिन इसका क्या मतलब है जब पत्री जी कहते हैं कि अरिहंत शुभ अशुभ परित्यागी? अशुभ को तो हम त्याग सकते हैं, लेकिन शुभ को त्यागने का मतलब क्या है और ये कैसे किया जा सकता है और ये क्यों किया जाता है, इसके बारे में पत्री जी ने हमें कुछ बताया है। तो सबसे पहले ये बताते हैं कि अरिहंत, अरिहंत का मतलब क्या है। ये शब्द हमने बहुत, अ, बौद्ध संदर्भ में काफ़ी बार सुना है, अरिहंत, बोधिसत्व, बुद्ध आदि, लेकिन अरिहंत का मतलब क्या है वो आज हम सीखेंगे। तो अरि का मतलब होता है शत्रु और हंत का मतलब होता है हनन करने वाला या उसको ख़त्म करने वाला, उसकी हत्या करने वाला। तो जो शत्रु का हनन करे उसे अरिहंत बोलते हैं।
तो शत्रु यहाँ पर कौन है? शत्रु यहाँ पर जीवन के तीन शत्रु हैं जिन्हें patriji ने सामने लाया है। वो कहते हैं हमारे जीवन के तीन शत्रु हैं, जो हैं प्रथम शत्रु सभी संदर्भों में तमोगुण। तो तमोगुण जो है, तमस, वह सभी संदर्भों में हमारा एक शत्रु है। जो दूसरा शत्रु है वह अनेक संदर्भों में है रजोगुण। तो जो रजस का गुण है वह अनेक संदर्भों में हमारा शत्रु है। और तीसरा जो शत्रु है, जिसे शायद हम शत्रु न मानते हों अभी तक, वह है कुछ संदर्भों में सतोगुण। तो हाँ दोस्तों, सत्व सत्व भी हमारे कुछ संदर्भों में हमारे लिए एक शत्रु हो सकता है। इसीलिए इस अध्याय का नाम है शुभ अशुभ परित्यागी, क्योंकि अब हम जानेंगे कि इन शुभ और अशुभ से कैसे आ, को कैसे त्यागा जा सकता है। तो सबसे पहले patriji तमोगुण का आ, के बारे में लिखते हैं। वो कहते हैं तमोगुण अर्थात सुस्ती या आलस, कल के लिए स्थगित करने का स्वभाव। स्वयं के भीतर आलस कभी नहीं रखना चाहिए। कल के लिए कभी कार्यों को स्थगित नहीं करना चाहिए। कहते हैं ना शुभस्य शीघ्रम, इसका मतलब विलंब से अमृत भी विष हो जाता है। इसलिए जो भी करें शीघ्र करें, विलंब न करें। जो कार्य जिस समय पर करना चाहिए उसे उसी समय कर लेना चाहिए, क्योंकि उसका समय उसी समय है। हर समय में सकल परिस्थितियों में तमोगुण को त्यागना ही चाहिए। और ये यहाँ पर patriji एक उदाहरण देते हैं, कहते हैं कि शरशय्या, जिसका मतलब होता है कि तीर से छिदे शरीर की शैया, तो वो कहते हैं शरशय्या होने पर भी भीम भीष्म को श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को धर्मबोध कराने तथा राजनीति के सूत्र बताने का काम सौंपा। तो देखिए, जब इतनी जटिल परिस्थिति थी, जब वो शरशय्या में थे भीष्म पितामह, मतलब कि उनका जो शरीर था वो छिदा हुआ था तीरों से, उस समय पर भी श्री कृष्ण ने उनको ये काम सौंपा कि वो जाकर युधिष्ठिर को ज्ञान बोध करें। तो उस समय का काम उसी समय करना चाहिए, चाहे हमें शारीरिक रूप से, भौतिक रूप से परिस्थिति कितनी भी मुश्किल लगे, कितनी भी जटिल लगे, लेकिन जो काम करना है उसी उसी समय करना चाहिए दोस्तों। दूसरा शत्रु है अनेक परिस्थितियों में रजोगुण। रजोगुण अर्थात शक्तिवंत होकर अनेकानेक कार्य करना। ये बहुत अच्छा है, लेकिन सभी परिस्थितियों में नहीं। patriji कहते हैं कि अति उत्साह में क्षमता से अधिक कार्य कभी हाथ में नहीं लेना चाहिए। सत्य असत्य की जांच किए बिना बोलना नहीं चाहिए। सभी प्रकार से सोच विचार किए बिना किसी कार्य को करने के लिए आगे नहीं आना चाहिए।
इस प्रकार कई कई उदाहरण दे सकते हैं, इसलिए दूसरे शत्रु से जीतना ही चाहिए। तो patriji यहाँ पर ये बोलना चाह रहे हैं कि हम तमस को तो अपना शत्रु मानते हैं, तमोगुण को, लेकिन जो रजोगुण है, जो रमस गुण है, रजस है, उस वह भी हमारा शत्रु है, क्योंकि अगर हम अति उत्साह में आकर के अपनी क्षमता से अधिक कार्य ले लेते हैं या हम कुछ ऐसा किसी को बोल देते हैं कि हम करेंगे पर बाद में कर नहीं पाते हैं, तो वहाँ परिस्थिति बिगड़ जाती है। तो परिस्थिति बिगड़े ना, इसके लिए हमें अपने वाक क्षेत्र पर और आ, हमें अपनी आत्मा की जो आ, काम करने की जो भावना है, जो हमारे मानसिक रूप से भावनाएँ उत्पन्न हो रही हैं, दोनों को एक पत्तल पर रख के देखना चाहिए कि क्या वो दोनों एक दूसरे से मिल रही हैं या नहीं। तमन्ना है, तरीका है, रियाज है, तभी कार्य संपन्न हो सकता है दोस्तों। अगर सिर्फ तमन्ना है लेकिन तरीका नहीं पता और रियाज भी नहीं कर रहे तो कैसे संपन्न होगा काम। तो इसीलिए patriji कहते हैं कि भले ही तमन्ना हो, लेकिन जब तक आपको तरीका ना पता हो तो रियाज करने से पहले ज़रा तरीका पता कर लें। <laughs> ऐसा कुछ कहना चाह रहे हैं वो। और आखिर में वे कहते हैं कि तीसरा शत्रु कई संदर्भों में सतोगुण भी है। वो कहते हैं सतोगुण अर्थात प्रतिफल शुभ करने का गुण और उसमें जीना, मतलब सदा सर्वदा कल्याण कार्यक्रम में ही जीना। पर कहते हैं कि अत्यधिक अच्छाई भी नहीं करनी चाहिए। इसे ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्तों, कहते हैं अत्यधिक अच्छाई भी नहीं करनी चाहिए, अत्यधिक सहायता भी नहीं करनी चाहिए, अपने पाँव पर स्वयं खड़े रहने के लिए मदद करनी चाहिए, दूसरों का काम कभी नहीं करना चाहिए। दूसरों का काम करना अच्छा ही नहीं, मूर्खता है। अपना काम खुद करना चाहिए, शेष लोगों का काम उनसे ही करवाना चाहिए। इस प्रकार सतोगुण भी अनेक संदर्भों में शत्रु के रूप में परिणत होता है। इसलिए भगवत गीता में श्री कृष्ण जी ने कहा है कि शुभ अशुभ परित्यागी बनो। इसका क्या मतलब है मेरे दोस्तों? इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण होता है अगर हम एक माँ के रूप में जो आप जीवन लेते हैं उसके बारे में समझें। एक माँ को लग, शायद लगे कि वह तो अपने बच्चे की सहायता कर रही है, अगर वो अपने बच्चे का हर काम आगे बढ़ कर के करे, उस बच्चे को शायद वो करने भी ना दे जो वह करना चाहता है, लेकिन उससे पहले ही जाकर उसको कोई परेशानी ना हो इसलिए उसके काम कर दे और उसके आगे की सारी परेशानियां हटा दे, उसकी कठिन परिस्थितियां हटा दे, यह सोच करके कि वो तो अपने बच्चे के लिए अच्छा कर रही हैं, बच्चे को कोई कठिनाई नहीं होगी और बच्चे को कोई परिस्थिति में कुछ भी जटिल नहीं लगेगा, बच्चा अपना जीवन आराम से तय कर लेगा। यह सोचकर वे बच्चे के पास कोई कठिनाई, कोई चुनौती नहीं आने देती। लेकिन क्या ये बच्चे की आध्यात्मिक प्रगति के लिए सही है या नहीं?
तो सतोगुण यहाँ पे जो एक माँ की ममता है, जो एक सत्व में आता है, सत्व गुण में आता है, सतोगुण में आता है, वो एक आ, क्या कहते हैं, शुभ, ऐसा शुभ गुण है जो जिसका हमें परित्याग करना चाहिए, जिसका उस माँ को वहाँ परित्याग करना ही होगा अगर वह चाहती है कि उसके बच्चे की आध्यात्मिक प्रगति हो तो। इसलिए इस संदर्भ में हम ये जान सकते हैं कि शुभ का परित्याग भी करना ही होगा, दूसरों को उनका काम उनसे ही करवाना होगा, आपको अपना काम स्वयं ही करना होगा। ये एक ये एक ऐसा उदाहरण है जो patriji ने हमारे सामने पहले ही दिन से रखा है। जब से हम ध्यान में आए हैं, जब से हम pssm से जुड़े हैं, तो patriji ने हमें हमेशा यही सिखाया है और हमेशा इसी के लिए प्रेरित किया है कि आप अपना काम स्वयं करें। अप्पो दीपो भव, आप अपने बोध के लिए स्वयं ही कार्य करता है, आप स्वयं ही निर्धारित करते हैं। आपका जीवन, जो आपका लाइफ डिज़ाइन है, जो आपके जीवन का डिज़ाइन है, वह आप स्वयं ही करते हैं। तो सारे काम स्वयं करते हैं तो आप किसी पर निर्भर न रहें। सिद्धांतों को ज़रूर समझें, कर्म सिद्धांत को, योग सिद्धांत को, वाक्क्षेत्र सिद्धांत को, सभी सिद्धांतों को समझें। जो प्रिंसिपल्स हैं, लॉज हैं, रूल्स हैं, उन्हें समझिए कि आध्यात्मिक सिद्धांत क्या होते हैं, कैसे काम हो करते हैं। अपने गुरु गुरु से उनकी राय लें, सलाह मशवरा करें। गुरु हमारे पास केवल भौतिक शरीर में नहीं, सूक्ष्म रूपों से भी हमारे साथ 24 घंटे होते हैं। बस हम ही होते हैं कि उन्हें पहचान नहीं पाते। सो अनेक मास्टर्स हमारे पास होते हैं, हमें बस उनसे जा कर के उनकी सलाह मांगने की देरी है, उनसे मशवरा करने की देरी है, और वो हमें मार्गदर्शन देने के लिए तत्पर रहते हैं। इसीलिए दोस्तों, patriji ने हमें यहाँ ये बताया है कि केवल तमोगुण और रजोगुण नहीं, सतोगुण को भी कुछ परिस्थितियों में हमें त्यागना ही होगा। लोगों की अत्यधिक मदद करने की हमारी अगर अंदर से ऐसी कोई चाह है या ऐसी हमारी भावना है तो उसे हमें रोकना होगा, उसे नियंत्रण में लाना होगा, क्योंकि सबको अपना काम स्वयं ही करना होता है। patriji कहते हैं, अशुभ परित्यागी तुरंत सबको समझ में ही आ रहा है, परंतु शुभ परित्याग क्या होता है? सात्विक अर्थात शुभ को भी अनेक संदर्भों में संपूर्ण रूप से त्यागना चाहिए। इस प्रकार तीनों शत्रुओं को संपूर्ण रूप से जीतने वाला ही अरिहंत है। तो जैसे हमने बात की दोस्तों कि शुभ अशुभ परित्यागी को ही अरिहंत कहते हैं। वही अरिहंत है जो अपने शत्रुओं का हनन करके विजय प्राप्त करता है। विजय किस पे? खुद पर। खुद पर विजय, अपनी इंद्रियों पर विजय, अपनी तन्मात्राओं पर विजय।
तो ये था पहला अध्याय तुलसीवनम पुस्तक का जो हमने देखा। और दूसरा अध्याय जिसके बारे में मैं आपसे आज बात करना चाहूँगी वह है अपने अपने जीवन के पत्तल का तरीका। ये जीवन के पत्तल क्या है आप कहेंगे? दोस्तों, पत्तल जो होते हैं जिन्हें पहले हम इस्तेमाल करा करते थे आ, लिखने के लिए, क्योंकि पहले किताबें तो होती नहीं थी, प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी, आविष्कार नहीं हुआ था। तो पुराने ज़माने में जब आ, लिखा करते थे, किताबें लिखा करते थे, जो ग्रंथ हमें लिख करके मिले हैं, जो पुराण मिले हैं या जो उपनिषद हमें बाद में लिख करके मिले हैं, वे सब पत्तलों पे लिखे जाते थे, पत्तों पे लिखे जाते थे। तो इन पत्तलों पर जैसे दक्षिण भारत में या कई क्षेत्रों में भारत के लोगों के जीवन के बारे में भी लिखा जाता था। और यही यहाँ पर इसका वर्णन किया गया है, अपने अपने जीवन के पत्तल का तरीका। जितने लोग उतने पत्तल उतने तरीके। किसी के भी पत्तल का तरीका दूसरे से शत प्रतिशत नहीं मिल सकता। patriji कहते हैं, पड़ोसी का जीवन उनका है, हमारा जीवन हमारा है। हमें अपने काम स्वयं करते रहने चाहिए, दूसरों पर अधिक ध्यान नहीं देना चाहिए। एक कर्म के पश्चात दूसरा कर्म, इस प्रकार कर्मों को निरंतर करते रहना चाहिए। कर्म अनुभव प्रदान करते हैं, एक अनुभव के पश्चात दूसरा अनुभव, इस प्रकार सारे अनुभवों को प्राप्त करते रहना चाहिए। अनुभवों की सृष्टि करना और अनुभवों को भोगना एक कला है, एक महाशास्त्र है। सकल अनुभवों का हमें प्रसन्नतापूर्वक स्वाद लेना चाहिए। अनुभवों का आनंद लेना ही हमारी जीव शक्ति को परिपुष्ट करता है। यहाँ पर patriji क्या कहना चाहते हैं दोस्तों? वह ये कहना चाहते हैं कि हर एक अनुभव जो आपके जीवन में आ रहा है उसे हमें प्रसन्नतापूर्वक अपनाना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए, हमें उसे अपने जीवन में आने देना चाहिए और हमें उसे पूर्णतः अनुभव करना चाहिए। क्योंकि जब तक हम उसे पूर्णतः अनुभव नहीं करेंगे, जो पाठ है जो हमें वहाँ से सीख लेनी है वो हम नहीं ले पाते और हमें बार-बार आना पड़ता है इस धरती पर उस सीख को सीखने। इसलिए जो अनुभव आपके पास आ रहा है, भले ही वो आपको सकारात्मक लगे या आपको नकारात्मक लगे या आपको वो कैसा भी लगे, लेकिन उस अनुभव को आप अपने पास आने से न रोकें और ना ही खुद को उस अनुभव को पूर्ण रूप से अनुभव करने से रोकें।
जब हम ऐसा करते हैं तो धीरे-धीरे हम अपनी भावनाओं को और गहन रूप से समझ पाते हैं, हम अपने ध्यान की गहराइयों में और अधिक जा पाते हैं और हम अपनी आत्मा से और समीप हो पाते हैं। हम समझ पाते हैं कि ये जो, ये जो एक सिचुएशन है, ये जो एक जो हमने बनाया है अपने पास, ये जो अनुभव मेरे पास आया है, वो मैंने अपने लिए क्यों तैयार किया है, मेरी आत्मा क्या सीखना चाहती है इस अनुभव से, मैंने ये क्यों लाया है अपनी ज़िंदगी में। ये सारे सवाल और इनके जवाब हमें ध्यान में ज़रूर मिल सकते हैं मेरे दोस्तों। तो patriji कहते हैं कि हमेशा कर्म करते रहने चाहिए, कर्म करने से कभी नहीं चूकना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि कुछ कर्म करेंगे तो उसका फल क्या होगा, उसका अनुभव कैसा होगा, उस अनुभव को हम फिर कैसे सहन कर पाएंगे। नहीं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो कर्म फल की इच्छा न करते हुए आप कर्म करते जाइए और भले ही आपको जो अनुभव आपके सामने आ रहा है कर्म करते हुए भी, जब तक आपको पता है कि आप अपना कर्म कर रहे हैं परिपूर्ण तरीके से अपने गुरु के मार्गदर्शन में, तो वह कर्म करते रहना चाहिए, अपनी आत्मा की ओर अग्रसर बढ़ते रहना चाहिए। और जब आपको लगे कि कोई आपके आसपास की कोई परिस्थिति नकारात्मक हो रही है तो खुद से ये पूछना चाहिए कि मेरे लिए यहाँ पर क्या सीख है, क्या यहाँ से हट जाना मेरे लिए बेहतर है, क्या यहाँ पर बोलना मेरे लिए बेहतर है, क्या किसी को जवाब देना मेरे लिए बेहतर है। तो ये सारी ये सारे जवाब हमें तभी मिलते हैं जब हम और आध्यात्मिकता के रहस्यों को जानते हैं। patriji ये भी बोलते हैं, कहते हैं दूसरों से प्रशंसा पाने हेतु इच्छा न होते हुए भी की गई चेष्टाएं, प्रसन्नता या आनंद के बिना की गई चेष्टाएं हमारी जीव शक्ति को विशेष रूप से हर लेती हैं। वे ये कहना चाहते हैं दोस्तों, जीव शक्ति की बात इन्होंने पहले भी की थी जब इन्होंने बोला अनुभवों का आनंद लेना ही हमारी जीव शक्ति को परिपुष्ट करता है। देखिए दोस्तों, आत्मा क्या है और आत्मा क्या चाहती है। आत्मा एक चेतना का एक अंश है, एक पूर्णात्मा का एक अंश है जो बस ये चाहती है कि वह अनुभव करे, हर तरह के अनुभव करे। जैसे हम एक फ़िल्म देखने जाते हैं तो हमें लगता है हम हर तरह की फ़िल्म देखें, जिसमें कॉमेडी भी हो, जिसमें थोड़ा सस्पेंस भी हो, जिसमें थोड़ा ड्रामा भी हो, थोड़े आंसू भी हो, थोड़ी परिवार की बातें भी हो, हीरो विलन को भी पकड़े, हीरोइन को भी छुड़ाए और हीरो को सफलता भी प्राप्त हो। तो हम चाहते हैं कि हर तरह के अनुभव को, हर तरह की भावना को हम महसूस करें जब हम एक फ़िल्म देखने जाते हैं। तो ऐसा ही होता है जब आत्मा अपने लिए अलग-अलग जन्म डिज़ाइन करती है।
जब आत्मा अपने अलग-अलग जन्म डिज़ाइन करती है तो वह सोचती है, अरे पिछले तीन जन्मों से कॉमेडी चल रही थी, चलिए अगले जन्म में थोड़ी त्रासदी या जिसे कहते हैं ट्रेजेडी, थोड़ा त्रासदी देखकर देखते हैं कि क्या होता है। तो हमें शायद उस जीवन में लगे कि अरे मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, ये मेरे साथ ये त्रासदी क्यों, मेरे जीवन में इतनी उदासी क्यों। पर जब हम दूसरी ओर चले जाते हैं तब हमें ये समझ में आता है कि अरे ये तो हमने ही अपने लिए ऐसा डिज़ाइन किया गया था, क्योंकि जो पहले पिछले तीन जीवन से हो रहा था, जो मेरे जीवन में एक कॉमेडी चल रही थी, मैं उससे बोर हो गया था, मैं ऊब गया था, इसीलिए मैं चाहता था कुछ मैं नया अनुभव करूं और मैंने वो त्रासदी और दुख के रूप में अनुभव करने की कोशिश की, लेकिन मुझे वो समझ ही नहीं आया और मैंने भौतिक शरीर में होते हुए उन भावनाओं को ढंग से देखा नहीं, मैं उनको समझ नहीं पाया, मैं उनको परिपूर्ण रूप से अनुभव नहीं कर पाया और इसीलिए मैं उन पर विजय नहीं प्राप्त कर पाया। दोस्तों, आप विजय उसी पर प्राप्त कर पाते हैं जिसके बारे में आप पूर्णतः से समझते हो, क्योंकि आपको पता होता है कि किस तरह उस शत्रु का हनन करना है। तो पहले जैसे युद्ध होते थे तो उसमें जब व्यूह बनते थे, जैसे चक्रव्यूह होता है या अलग-अलग व्यूह होते हैं, उन्हें तोड़ने का तरीका यही होता था कि आप उन्हें पहले पूर्ण रूप से उनके बारे में पढ़ें, उन्हें समझें, पूर्ण रूप से अपने आप को उस दृष्टिकोण में डालें कि आप ही उसके रचयिता हैं और फिर उसे तोड़ने की कोशिश करें। तो ये करने के लिए आ, हमें patriji बोलते हैं और ये कहते हैं कि अलग-अलग अनुभव का जब हम आनंद लेते हैं, जब हम हर अनुभव का आनंद लेते हैं तो जीवन, हमारी जीव शक्ति जो है तभी परिपुष्ट होती है। और यह भी कहते हैं कि प्रसन्नता या आनंद के बिना की गई चेष्टाएं जीव शक्ति को विशेष रूप से हर लेती हैं, क्योंकि जब हम आध्यात्मिकता में आते हैं मेरे दोस्तों, हमारे आ, हमारे पास कुछ ऐसे कुछ ऐसी विचारधाराएं होती हैं जो हमें लगता है कि एक ध्यानी को ऐसा ही होना चाहिए, एक ध्यानी को इसी प्रकार की बातें करनी चाहिए, एक ध्यानी को इसी तरह से जीवन जीना चाहिए, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमें लगता है एक ध्यानी को केवल वैराग्य में रहना चाहिए, एक ध्यानी को इस जीवन के प्रति बिल्कुल भी मोह नहीं होना चाहिए, किसी भी चीज़ की तरफ, किसी भी रिश्ते की तरफ। एक ध्यानी को कर्मों में नहीं बंधना चाहिए और इस चक्कर में हम अकर्मी बन जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसी बहुत सी हमारी धारणाएं होती हैं जो आध्यात्मिकता में जब आते हैं, वो क्योंकि हमने ऐसा ही सुना होता है अपने बड़े बुजुर्गों से, या कई बार ऐसा ही पढ़ा होता है कुछ ऐसी किताबों में, तो हमें लगता है ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन PSSM और पिरामिड मास्टर्स और patriji जैसे जो एक महान मास्टर्स हैं, वह आकर हमें यह बताना चाहते हैं कि ऐसा नहीं है। तो आध्यात्मिकता का मतलब ये नहीं है कि सब एक ही तरह का जीवन जिएं। आध्यात्मिकता का मतलब यह है कि आध्यात्म का मतलब क्या है मेरे दोस्तों? आध्यात्म का मतलब है अधि आत्मा। अधि मतलब किसी चीज़ की ओर जाना और आत्मा का मतलब है आत्मा। तो जब आप आत्मा की ओर जाते हैं, मतलब जब आप हर अनुभव को हर दृष्टिकोण से साझा करके उस मूल चैतन्य की ओर जाने की अपनी जो आपकी एक यात्रा है उसमें आप एक एक पड़ाव पार करते रहते हैं, वैसे वैसे आप आध्यात्म की यात्रा में आगे बढ़ते जाते हैं, आप आत्मा के प्रति बढ़ते जाते हैं आगे। तो इसके लिए किसी भी प्रकार की परिस्थिति को, किसी भी प्रकार की भावना को, किसी भी प्रकार के अनुभव को हमें नकारना नहीं चाहिए, क्योंकि वह सब हमारे जीवन में हमें कुछ ना कुछ सिखाने के लिए ही आया है, हम खुद ही उसे लाए हैं। patriji ये भी कहते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, कहते हैं किसी के प्रति किसी प्रकार का निर्णय नहीं करना चाहिए। किसी भी विषय पर दूसरों के प्रति निर्णय करने का अधिकार हमें ज़रा भी नहीं है। तो ये जो एक बात बोली भी है patriji ने कि gossip is the cancer of the soul, मतलब जो हम चुगलियाँ करते रहते हैं या हम जो गप्पे लड़ाते रहते हैं और उन गप्पे लड़ानों में जो हम दूसरों की बुराइयाँ करते रहते हैं, पड़ोसी की बुराइयाँ, इधर उधर लोगों की बुराइयाँ, रिश्तेदारों की बुराइयाँ, तो जो ये हम इधर उधर से ये बातें करते रहते हैं, वह क्या होता है, वह हमारी आत्मा के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि इससे हमारी जीव शक्ति हरती जाती है, क्योंकि हम दूसरों की जीवन के बारे में निर्णय कर रहे हैं जिसके बारे में हमें बिल्कुल भी अधिकार नहीं है। तो patriji ये कहते हैं कि इसी तरह हमारे बारे में भी किसी को किसी प्रकार का विवरण नहीं देना चाहिए। हमारे स्वयं के विषयों के बारे में किसी प्रकार के विवरण किसी को देने की आवश्यकता नहीं है। इसका मतलब नो एक्सप्लेनेशंस। तो patriji ये कहना चाहते हैं कि अगर आपको लगता है, जैसे मैंने कहा कि अगर आपको लगता है कि आप सही कार्य कर रहे हैं, सही कर्म कर रहे हैं और गुरु के मार्गदर्शन में कर रहे हैं और आसपास की परिस्थितियां आपको भले ही नकारात्मक लगें, लेकिन आपके अंदर आपको पता है कि आप सही कर रहे हैं, आपके गुरु के मार्गदर्शन में कर रहे हैं, तो वह काम करिए। जो काम भी आपको आध्यात्म की ओर ले जाए उस काम को करिए और उसका विवरण, उसका एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत आपको किसी को नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि उस कार्य के प्रति नकारात्मक भाव उत्पन्न हो रहे हैं, भले ही वो लोक कल्याण के लिए हो, तो आपको उसका विवरण देने की ज़रूरत नहीं है।
Patriji कहते हैं, दूसरों के प्रति फैसला करना, दूसरों को विवरण देना हमारी जीव शक्ति का विशेष रूप से हरण करता जाता है। हमारी जीव शक्ति को हमें सदा संरक्षित करते रहना चाहिए। हमारी जीव शक्ति ध्यान अभ्यास द्वारा बढ़ाना हमारे ही हाथों में है। हमें जो खाना है उस पकवान को हमें ही पकाना है। हमारे पकाए गए पकवान को हम स्वयं ही परोसेंगे। हमारा जीवन हमारे लिए परोसा गया पत्तल होता है। यही है अपने अपने जीवन के पत्तल का तरीका। तो patriji हमें यह कहकर इस अध्याय को ख़त्म करते हैं कि आपका जीवन आपके हाथों में है। जो हमने पहले भी बोला, अपो दीपो भव। तो आपके जीवन का निर्णय और कोई नहीं कर सकता, आपके जीवन के बारे में टिप्पणी और कोई नहीं दे सकता। और इसी तरह आपको भी किसी के जीवन के बारे में ना टिप्पणी देना चाहिए, ना अपने जीवन के बारे में विवरण देना चाहिए, लेकिन आपको केवल गुरु तत्व में रहते हुए आध्यात्म की ओर अग्रसर होते रहना चाहिए। तो दोस्तों, ऐसे ही बने रहिए स्वाध्याय सीरीज़ के साथ एक नई किताब एक नए पिरामिड मास्टर के द्वारा। PMC Hindi चैनल को देखते रहें। हम आपसे फिर मिलेंगे। धन्यवाद।